सल्मान खान इन दिनो ट्राइगर तीन की शूटिंग कर रहे हैं। कहा जाता है कि उनकी अगली फिल्म कभी इद कभी दीवाली की शूटिंग मनीश शर्मा द्वारा निर्देशित फिल्म खत्म होने के बाद शुरू होगी। एक न्यूस पोर्टल के मुताबिक, सल्मान अप्रेल के पहले सप्ताह में कभी इद कभी दीवाली की शूटिंग शूरू करेंगे। सेट पर सुपस्टा का स्वागत करने के लिए हैलिकॉप्टर का पीछा किया जाएगा। इसे स्टंट निर्देश को द्वारा मुंबई फिल्म स्टूडियो के एक हैली पैट पर शूट किया जाएगा। खान कथे तोर पर परिवार के सबसे बड़े भाई की भूमिका निभाते हैं, जो शादी से इंकार कर देता है, इस डर से की इससे शांती भंग हो जाएगी। फिल्म का बजट सल्मान और साजित की पिछली फिल्म केक से काफी ज्यादा बताया जा रहा है। टीम भावनात्मक द्रिश्यों पर जाने से पहले सभी एक्षन द्रिश्यों को खत्म करने की योजना बना रही है। फिल्म में सल्मान के अलावा पूजा हैगड़े भी नज़र आएंगी। सल्मान ने कभी भी एक्ट्रेस के साथ काम नहीं किया है। जहीर इकबाल भी एहम भूमिका निभाएंगे। टाइगर तीन में कैट्रीना कैफ जोयाक का किरदार निभा रही है। फिल्म में इमरान हाश्मी एक विरोधी की भूमिका में है। हाला कि अभी तक कोई आधिकारिक पुष्टी नहीं हुई है।